सो गुड मॉर्निंग गाइस तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के यानी कि 3 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs को। तो इस प्रश्न में आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में भारत और किस देश के बीच में मैत्री अभ्यास का आयोजन हुआ? तो आंसर होगा थाईलैंड। तो एक्सरसाइज का नाम है मैत्री एक्सरसाइज। भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ ये 1 जुलाई 2024 को शुरू हुआ, जो कि 15 जुलाई 2024 तक चलेगा और ये इसका तेरहवां एडिशन है। कहाँ पे हुआ? थाईलैंड में। पिछला जो इसका संस्करण था, लास्ट एडिशन, बारहवां एडिशन, वो 2019 में हुआ था मेघालय के उमरोई में, और जो इसका पहला एडिशन था वो 2006 में हुआ था। आपको याद हो तो इस साल हमने एक एक्सरसाइज शुरू किया था थाईलैंड के साथ ही, उसका नाम है अयुथया एक्सरसाइज। इसका पहला संस्करण इसी साल हमने किया था थाईलैंड के साथ में, वो याद रखना। अयुथया का मतलब होता है अपराजय, ये एक नेवल एक्सरसाइज है और इसके साथ एक एयरफोर्स एक्सरसाइज भी हम करते हैं, उसका नाम है सेम भारत, तो ये भी याद रखना। अभी मैं आपको 2024 के सारे इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज फिर से रिवाइज कराऊंगा, लेकिन पहले हम थाईलैंड के स्टैटिक देख लेते हैं। तो ये रहा मैप में थाईलैंड, कैपिटल बैंकॉक होती है, करेंसी है थाई बहत, प्रधानमंत्री हैं श्रेता थाविसिन, ये भी नए बने थे। आपको याद होगा पहला साउथ ईस्ट एशियन कंट्री बना था समलैंगिक विवाह को मंजूरी देने वाला। तो चलो अभी आपको 2024 के सारे इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज में रिवाइज कराता हूं। तो इस साल का पहला एक्सरसाइज था डेजर्ट साइक्लोन एक्सरसाइज, भारत और यूएई के बीच में हुआ यह राजस्थान के थार रेगिस्तान में। सहयोग काजिन एक्सरसाइज भारत और जापान के तटरक्षक बलों के बीच में हुआ ये चेन्नई में। ये अयुथया मैंने आपको बताया भारत और थाईलैंड के बीच में हुआ, ये पहली बार हुआ। साइक्लोन एक्सरसाइज ये इस बार इसका दूसरा संस्करण था, भारत और इजिप्ट के बीच में हुआ ये इजिप्ट में। देखो डेजर्ट साइक्लोन जो हमने पढ़ा अभी और ये साइक्लोन दोनों में कंफ्यूज मत होना, दोनों अलग है। खंजर एक्सरसाइज का ग्यारहवां संस्करण हुआ भारत और किर्गिस्तान में, हिमाचल प्रदेश के बकलोह में हुआ। स्टीड फास्ट डिफेंडर एक्सरसाइज का आयोजन नाटो ने किया। Desert knight exercise Bharat, France और यूएई के बीच में हुआ, यह अरब सागर के ऊपर हुआ। और सदा तनसीक एक्सरसाइज का जो पहला संस्करण ये भारत और सऊदी अरब के बीच में हुआ था राजस्थान के बीकानेर में। वायु शक्ति एक्सरसाइज इंडियन एयरफोर्स ने इसका आयोजन किया, आयोजन किया पोखरण राजस्थान में। मिलन एक्सरसाइज भारतीय नौसेना ने इसका आयोजन किया, लगभग 50 से ज्यादा देशों ने हिस्सा लिया, विशाखापत्तनम में हुआ। दोस्ती एक्सरसाइज का सोलहवां संस्करण हुआ भारत, मालदीव और श्रीलंका के बीच में, कहाँ पे? मालदीव में। और समुद्र लक्ष्मण एक्सरसाइज भारत और मलेशिया के बीच में हुआ, ये विशाखापत्तनम में। सी डिफेंडर्स एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के तटरक्षक बलों के बीच में हुआ, ये अंडमान की अंडमान निकोबार की कैपिटल पोर्ट ब्लेयर में। कटलेस एक्सप्रेस एक्सरसाइज ये एक मल्टी लेवल एक्सरसाइज था, मल्टीनेशनल एक्सरसाइज, मतलब लगभग 16 देशों ने हिस्सा लिया, भारत ने भी हिस्सा लिया। भारत की तरफ से आईएनएस तीर ने हिस्सा लिया पोर्ट विक्टोरिया सेशल्स में। फिर सेशल्स के साथ भी हमने एक एक्सरसाइज किया, लिमिती एक्सरसाइज, कहाँ पे? सेशल्स में ही। टाइगर ट्रम्प एक्सरसाइज भारत और अमेरिका के बीच में हुआ, ये भारत के पूर्वी समुद्री तट पर।
Gagan Shakti exercise Indian air force ने आयोजन किया, भारत के कई हिस्सों में हुआ था ये, दस दिनों तक चला। धर्मा गार्जियन एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच में हुआ ये राजस्थान में। डस्टलिक एक्सरसाइज इसका ये पांचवा संस्करण था, भारत उज्बेकिस्तान के बीच में हुआ ये उज्बेकिस्तान में। सागर कवच एक्सरसाइज सभी समुद्री सुरक्षा एजेंसियों ने मिलकर के इसका आयोजन किया था। विक्टस हेज, तो ये अंतरिक्ष में पहली बार एक युद्ध अभ्यास आयोजित होगा, इसकी घोषणा की थी अमेरिका के स्पेस फोर्स ने, नाम है विक्टस हेज। पूर्वी लहर अभ्यास भारतीय नौसेना ने इसका आयोजन किया था। गगन स्ट्राइक सेकंड भारतीय सेना और वायुसेना ने आयोजन किया इसका पंजाब में। शक्ति एक्सरसाइज भारत और फ्रांस के बीच में हुआ ये मेघालय के उमरोई में। तारकश एक्सरसाइज सातवां संस्करण हुआ भारत और अमेरिका के बीच में कोलकाता में। रेड फ्लैग एक्सरसाइज ये एक बहुसैन्य अभ्यास है, भारत ने भी हिस्सा लिया था, भारत की तरफ से राफेल ने हिस्सा लिया था, अमेरिका के अलास्का में हुआ। और एक रिमपैक एक्सरसाइज मतलब rim of the Pacific exercise twenty ninth number का एडिशन था। ये दुनिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सरसाइज है। बहुत सारे देशों ने हिस्सा लिया, भारत ने भी लिया। भारत की तरफ से आईएनएस शिवालिक जहाज ने हिस्सा लिया, अमेरिका के हवाई में इसका आयोजन हुआ। एक जिमेक्स एक्सरसाइज का अभी आठवां संस्करण हुआ, कहाँ पे? ये जापान में ही हुआ था, भारत और जापान के बीच में। तरंग शक्ति एक्सरसाइज हमने देखा था, इंडियन एयरफोर्स ने इसका आयोजन किया था। एक्चुअली में ये होगा, अभी हुआ नहीं है, होगा इसी साल अगस्त में होगा। लगभग दस देश इसमें हिस्सा लेंगे। तो ये 2024 के कुछ इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइज हमने रिवाइज करें, इनको ध्यान में रखना। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एनटीआर भरोसा पेंशन योजना शुरू की है? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश। तो अभी आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री बने हैं चंद्रबाबू नायडू, अभी उन्होंने एनटीआर भरोसा पेंशन योजना को शुरू किया है। तो इस योजना को अमरावती के ताडेपल्ली ब्लॉक के पेनुमाका गांव से शुरू किया गया। क्या होगा इसमें? तो इसमें लाभार्थियों को व्यक्तिगत रूप से उनके घर पर पेंशन राशि पहुंचाई जाएगी। इसके अलावा मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू जी ने यह भी घोषणा की है कि राज्य में अम्मा कैंटीन को हम फिर से शुरू करेंगे ताकि लोगों को पाँच रुपए में भोजन उपलब्ध कराया जा सके। और जिनके नाम पे ये योजना शुरू की है ना, एनटीआर, एनटीआर का मतलब होता है नंदमुरी तारक रामा राव, जो कि एक प्रसिद्ध तमिल अभिनेता और निर्माता थे और उन्हीं के बेटे अभी फिल्मों में भी आते हैं। जूनियर एनटीआर उनका नाम है। आपने अगर आर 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 मूवी देखी हो तो उसमें वो एक्टर हैं। और एनटीआर बात करें तो ये अभिनेता के साथ साथ एक राजनेता भी थे, क्योंकि इन्होंने ही 1982 में टीडीपी तेलुगु देशम पार्टी की स्थापना की थी। वे तीन बार आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रहे थे।
और ये जो एन चंद्रबाबू नायडू हैं, जो वर्तमान में आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, वो उनके दामाद हैं। तो याद रखना ये एनटीआर भरोसा पेंशन योजना कहाँ पे शुरू हुई है? आंध्र प्रदेश में। चलो कुछ और इंपॉर्टेंट योजनाएं मैं आपको रिवाइज कराता हूँ। तो देखो, अगर पूछे सवेरा योजना किसने शुरू की? प्रयागराज पुलिस ने। लाडली बहना योजना मध्य प्रदेश ने, लाडली लक्ष्मी योजना भी मध्य प्रदेश की है, मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना उत्तर प्रदेश, बाकी प्रणाम योजना इसको भूमि प्रदूषण को कम करने के लिए शुरू किया गया था, और ग्रामीण मित्र योजना गोवा ने शुरू की, मुख्यमंत्री सशक्त बहना उत्सव योजना उत्तराखंड ने, आसरा पेंशन योजना तेलंगाना ने, शुभ यात्रा योजना केरल, एक पंचायत एक खेल का मैदान योजना ये भी केरल, और अम्मा और बहिनी योजना को सिक्किम ने शुरू किया था। तो ये कुछ योजनाएं हैं, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि विश्व खेल पत्रकार दिवस कब मनाया गया, तो आंसर होगा 2 जुलाई को। तो हर साल 2 जुलाई को वर्ल्ड स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट डे के रूप में मनाया जाता है। मनाने का उद्देश्य खेल पत्रकारों के योगदान को मान्यता देना और उनके काम की सराहना करना। तो ये क्या है? विश्व खेल पत्रकार दिवस। एक नेशनल स्पोर्ट्स डे भी आपको याद होगा, राष्ट्रीय खेल दिवस। और एक बिल्कुल नया हमने मनाना शुरू किया, जिसे कहेंगे इंटरनेशनल डे ऑफ प्ले, अंतरराष्ट्रीय खेल दिवस। कब? 11 जून को। तो ये भी ध्यान में रखना। वैसे 2 जुलाई को हम वर्ल्ड यूएफओ डे के रूप में भी मनाते हैं। यूएफओ यानी कि वो उड़न तस्करी जिसे बोलते हैं ना, फुल फॉर्म देखोगे तो अनआइडेंटिफाइड फ्लाइंग ऑब्जेक्ट, अज्ञात उड़ती हुई वस्तु, जिसे आप उड़न तस्करी बोलते हो। तो उसके बारे में भी ये दिन मनाते हैं 2 जुलाई को ही। बाकी 1 जुलाई को भी हमने 3 दिवस मनाए थे, एक तो national doctor day, GST day और नेशनल चार्टर्ड अकाउंट्स डे। तो ये भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी किस राज्य ने मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना शुरू की है, तो आंसर होगा राजस्थान। तो राजस्थान के अभी जो नए मुख्यमंत्री बने थे भजनलाल शर्मा, जो बीजेपी पार्टी से है, अभी उन्होंने ही टोंक जिले से ये मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को शुरू किया है। क्या होगा इस योजना में? तो इस योजना में राज्य के किसानों को हर साल 2000 रुपए मिलेंगे। और इसी तरह की एक योजना केंद्र सरकार भी चलाती है, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। उसमें आपको याद है किसानों को दो दो हजार रुपए करके 3 बार में, यानी कि पूरे साल में टोटल 6000 रुपए दिए जाते हैं। तो अब यहाँ पे राजस्थान के किसानों को एक तो ये राज्य की तरफ से 2000 रुपए भी मिलेंगे और जो केंद्र की तरफ से 6000 रुपए मिलते हैं वो भी मिलेंगे, यानी कि टोटल 8000 रुपए। अब योजना वाला प्रश्न है, और अभी पीछे ही हमने योजनाओं वाला प्रश्न देखा और उसमें कुछ इंपॉर्टेंट योजनाएं मैंने आपको रिवाइज भी कराई। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे मैं आपको राजस्थान ले चलता हूँ, राजस्थान से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको रिवाइज कराता हूँ। लेकिन उससे पहले एक प्रश्न ये बन जाएगा, जो केंद्र की ये प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना चलती है, पूछे कि ये कब शुरू हुई थी, तो फिर क्या उत्तर होगा? तो ये शुरू हुई थी 24 फरवरी 2019 को गोरखपुर यूपी से। अब बात राजस्थान की थी तो ये रहा मैप में राजस्थान, कैपिटल जयपुर है, मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा है और गवर्नर है कलराज मिश्र।
यहाँ का राजकीय पशु चिंकारा है और ऊँट भी है। राजकीय पक्षी गोडावन है, जिसे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बोलते हैं। राजकीय पुष्प रोहिड़ा है और राजकीय वृक्ष खेजड़ी है। यहाँ पे आपको Ranthambore tiger reserve, Sariska tiger reserve, Mukundra tiger reserve, Ramgarh Vishdhari tiger reserve और अभी सबसे नवीनतम बना था धौलपुर करौली टाइगर रिजर्व मिलेगा। और जो भारत की सबसे बड़ी अंतर्देशीय खारे पानी की झील है वो भी आपको यहीं पे मिलेगी। कौन सी है वो? सांबर लेक। तो ये पॉइंट्स आप राजस्थान से ध्यान में रखना। वैसे राजस्थान में लक्खी मेले का आयोजन होता है राजस्थान के सीकर में। ऊँट महोत्सव भी यहीं पे मनाया जाता है राजस्थान के बीकानेर में। एक मरु फेस्टिवल भी होता है, वो जैसलमेर में होता है। और अभी दुनिया का दुनिया का पहला ओम आकार का मंदिर का उद्घाटन भी यहीं पे हुआ था राजस्थान के पाली जिले में। अभी राजस्थान में मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना 2024 भी शुरू हुई थी। तो ये पॉइंट्स भी ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं, अभी हाल ही में किस बैंक ने एमएसएमई सहज नाम से एक ऑनलाइन लोन सॉल्यूशन लॉन्च किया है? तो आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने। तो अभी एसबीआई ने एमएसएमई सहज नाम से एक ऑनलाइन व्यापार ऋण समाधान पेश किया है। इसे एमएसएमईज के लिए विशेष रूप से तैयार किया गया है। एमएसएमई मतलब माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस। तो जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग है उन्हें 15 मिनट से भी कम समय में एक लाख रुपए तक का ऋण यहाँ से मिल जाएगा। तो इसका नाम है एमएसएमई सहज। आपको याद होगा अभी एमएसएमई मंत्रालय ने ही दो योजनाएं शुरू की थी, एक तो यशस्वी पहल और एक एमएसएमई टीम योजना। एमएसएमई डे मनाया था अभी हमने, कब? 27 जून को। और एमएसएमई मंत्रालय के मंत्री कौन है? जीतन राम मांझी हैं। और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो, और कल भी हमने इससे एक संबंधित प्रश्न पढ़ा था कि एसबीआई के नए चेयरमैन कौन बनेंगे? सी एस शेट्टी, जो कि दिनेश कुमार खारा का स्थान लेंगे। हेडक्वार्टर इसका मुंबई में आपको मिलेगा। और स्टार्टिंग में अगर बात करते हैं तो तीन बैंकों को मिला करके, कौन कौन से? Bank of Kolkata, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास। 1921 में तीनों को मिला करके बनाया गया था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। फिर 1955 में इसका नाम बदलकर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कर दिया। इसीलिए हम कहते हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना होती है 1 जुलाई 1955 में। और इसका टैगलाइन होता है the bank to every Indian. और श्रीनगर के डल झील में तैरता हुआ एटीएम खोलने वाला पहला बैंक यही है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो ये ध्यान रखना पॉइंट्स। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में लॉस एंजल्स में जो इंडियन फिल्म फेस्टिवल हुआ उसमें किस भारतीय फिल्म ने ग्रैंड जूरी अवार्ड जीता? तो आंसर होगा गर्ल्स विल बी गर्ल्स. तो अभी अमेरिका के लॉस एंजल्स में जो इंडियन फिल्म फेस्टिवल का आयोजन हुआ उसमें गर्ल्स विल बी गर्ल्स ने ग्रैंड जूरी अवार्ड जीता है। इस फिल्म को ऋचा चड्डा और अली फजल ने बनाया है। वैसे इस फिल्म का ये तीसरा ग्रैंड जूरी अवार्ड है, क्योंकि इससे पहले भी ये दो बार, एक तो रोमानिया में जो ट्रांसिल्वेनिया इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल हुआ था वहां पे, और फ्रांस में जो बियारिट्स फिल्म फेस्टिवल हुआ था वहां पे भी इसने ग्रैंड जूरी अवार्ड जीता था। इस फिल्म के डायरेक्टर और राइटर की बात करें तो वो सूची तलाती है। अच्छा, इसी तरह से अभी जो सेवेंटी सेवेंथ नंबर के कांस फिल्म फेस्टिवल हुए थे उसमें चार भारतीयों ने पुरस्कार जीते थे। मैं आपको बताता हूँ सारे। एक तो चिदानंद नायक ने यहाँ पे भारत के लिए पहला पुरस्कार जीता था उनकी लघु film, short film sunflower were the first ones to know के लिए। इन्होंने ला सिनेफ पुरस्कार जीता था। और जो एक्ट्रेस हैं अनुसुईया सेन गुप्ता, इन्होंने अपनी फिल्म शेमलेस के लिए अनसर्टन रिगार्ड सेगमेंट में बेस्ट एक्ट्रेस का पुरस्कार जीता था। पायल कपाड़िया नाम याद होगा, इनकी फिल्म है all we imagine as light, इसने यहाँ पे ग्रैंड प्रिक्स पुरस्कार जीता था। और संतोष सिवन की बात करें तो इन्होंने सिनेमेटोग्राफी के लिए यहाँ पे पियरे एंजेनिक्स ट्रिब्यूट पुरस्कार जीता था। तो ये चार नाम ध्यान रखना, चार भी न रहे तो ये पायल कपाड़िया और अनुसुईया सेन गुप्ता का नाम तो आप जरूर से याद रखना। ये चिदानंद नाइक भी इंपॉर्टेंट है वैसे तो। अच्छा, अवार्ड्स की बात चली रही है तो ऑस्कर अवार्ड्स भी मैं आपको याद दिलाऊंगा 2024 में जो हुए। आप लोग बताना ये इसका कौन सा एडिशन था, कौन सा संस्करण था। तो बेस्ट पिक्चर इसमें ओपनहाइमर रही थी, बेस्ट डायरेक्टर ओपनहाइमर के क्रिस्टोफर नोलान थे, बेस्ट एक्टर ओपनहाइमर के किलियन मर्फी थे और बेस्ट एक्ट्रेस एमा स्टोन थी पुअर थिंग्स नाम की मूवी के लिए। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में लोकार्नो अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो आंसर होगा शाहरुख खान। तो लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल के ऑर्गेनाइजर्स ने शाहरुख खान को इवेंट में अभी सम्मानित करने का ऐलान किया है। इस साल अगस्त 2024 में ये लोकार्नो फिल्म फेस्टिवल का सतहत्तरवां एडिशन होगा और वहीं पे शाहरुख खान को लोकार्नो अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। वे इस अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय एक्टर हैं और इस अवार्ड का पूरा नाम है पार्डो अला कैरियर अस्कोना लोकार्नो टूरिज्म अवार्ड। तो किसे मिलेगा? शाहरुख खान को। अच्छा, आप ये बताना कि अभी अमिताभ बच्चन को एक मोस्ट इंपॉर्टेंट अवार्ड मिला था। जब भी अवार्ड्स की लिस्ट में आपको रिवाइज कराता हूँ उसमें पहली ही लिस्ट में अमिताभ बच्चन का नाम आता है। तो कौन सा अवार्ड की मैं बात कर रहा हूँ, चलो बताओ आप। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। फिर आपसे पूछ रहे हैं अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव चीफ सेक्रेटरी कौन बने हैं? तो आंसर होगा मनोज कुमार सिंह। तो अभी उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, उन्होंने आईएएस अधिकारी मनोज कुमार सिंह को राज्य का नया चीफ सेक्रेटरी बनाया है। वैसे अभी उड़ीसा के भी नए चीफ सेक्रेटरी बने हैं, उनका नाम मनोज आहूजा है। और हमने पढ़ा था अभी सुजाता सोनिक के बारे में, महाराष्ट्र की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी ये बनी है। बाकी रवि अग्रवाल अभी CBDT central board of direct tax के नए चीफ बने हैं। तो ये जो तीनों हैं, ये तीनों तो बिल्कुल नए अपॉइंटमेंट हैं जो हम पहली बार पढ़ रहे हैं कि मनोज कुमार सिंह उत्तर प्रदेश के और मनोज आहूजा उड़ीसा के और सुजाता सोनिक महाराष्ट्र की चीफ सेक्रेटरी बनी। तो इनको ध्यान में रखना। अच्छा चलो अपॉइंटमेंट वाला प्रश्न है। तो वैसे अभी कल परसों भी मैंने अपॉइंटमेंट्स की लिस्ट आपको रिवाइज करवाई थी, एक बार फिर मैं आपको रिवाइज कराता हूँ, तो ध्यान से सुनना। अभी जैसे पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन के सीएमडी बने थे Ravindra Tyagi, European investment bank की नई प्रेसिडेंट बनी है नादिया कैल्विन, अखिल भारतीय रबर उद्योग संघ के अध्यक्ष बने हैं Shashi Singh, national asset reconstruction company के मैनेजिंग डायरेक्टर बने पी संतोष, महाराष्ट्र की पहली महिला डीजीपी बनी है Rashmi Shukla, Asian development bank के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बने हैं विकासशील, सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल बने हैं Daljit Singh Chaudhary, world trade organisation में राजदूत बने सेंथिल पांडियन, बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल बने इंद्रमणि पांडे और इस पद पर आने वाले ये पहले भारतीय हैं। भारतीय ओलंपिक संघ के सीईओ बने Raghu Iyer, telecom regulatory authority of India के हेड बने Anil Kumar Lahoti, international court of justice इसके नए हेड बने हैं नवाब सलाम, इंपॉर्टेंट है नाम। किस देश के हैं तो लेबनान से हैं और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मुख्यालय द हैग नीदरलैंड में है। और सिंधु गणपति दक्षिण रेलवे की पहली ट्रांस महिला टीटीई बनी। Suman Kumari border security force की पहली महिला स्नाइपर बनी। अनुराग अग्रवाल संसद सुरक्षा के प्रमुख बने और ए एम खानविलकर लोकपाल अध्यक्ष बने। बाकी मरियम नवाज पाकिस्तान में पहली महिला मुख्यमंत्री बनी है पंजाब प्रांत से। ए एस राजीव सतर्कता आयुक्त विजिलेंस कमिश्नर बने। राहुल सिंह सीबीएसई के अध्यक्ष बने और नवनीत सहगल प्रसार भारती बोर्ड के अध्यक्ष बने। ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह संधू चुनाव आयुक्त बने थे अभी। किशोर मकवाना राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष बने। सरदार रमेश सिंह अरोड़ा पाकिस्तान में पहले सिख मंत्री पंजाब प्रांत से बने थे ये। और जरिया वैसे ये पैरा जेवलिन थ्रोवर हैं और अभी भारतीय पैरालंपिक समिति के इनको अध्यक्ष बनाया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट नाम है। तो ये अपॉइंटमेंट है, इनको ध्यान में रखना। अगला प्रश्न देखते हैं। फिर आपसे पूछ रहे हैं कि फिडे वर्ल्ड चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहाँ पे होगा, तो आंसर होगा सिंगापुर में होगा। तो यहाँ पे हम बात कर रहे हैं फिडे वर्ल्ड चैंपियनशिप 2024 की और इसका आयोजन सिंगापुर में होगा। सिंगापुर ने इसकी बिडिंग को जीत लिया है और ये मैच होगा नवंबर दिसंबर में इसी साल, भारत के जो चेस प्लेयर हैं डी गुकेश और चाइना के डिंग लिरेन के बीच में। अभी कल भी चेस से संबंधित एक प्रश्न हमने पढ़ा था कि 2024 लियोन मास्टर शतरंज टूर्नामेंट को 10वीं बार जीत लिया है भारत के जो पहले ग्रैंड मास्टर है विश्वनाथन आनंद ने। वैसे अभी टोटल ग्रैंड मास्टर हमारे 85 हो चुके हैं। 85 नंबर की श्याम निखिल हैं, 84 नंबर की वैशाली रमेश बाबू थी। और विश्वनाथन आनंद से दो चार पॉइंट मैंने आपको बताए थे। एक तो ये हमारे पहले ग्रैंड मास्टर हैं, 1988 में भारत के पहले शतरंज ग्रैंड मास्टर ये बने थे। पहला राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार भी इन्हीं को मिला था 1991-92 में। वैसे तो अभी इसको मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पर कहते हैं। पुरस्कार राशि भी बढ़ा दी गई है, 25 लाख रुपए दी जाती है, पहले साढ़े सात लाख रुपए देते थे। और 2023 के विजेताओं का भी नाम याद रखना, ये पुरस्कार मिला था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार 2023 में जो बैडमिंटन प्लेयर की हमारी जोड़ी है सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी को। और इनसे एक और पॉइंट याद रखना कि 2007 में पद्म विभूषण इनको मिला था, भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और पद्म विभूषण पाने वाले वो पहले खिलाड़ी हैं। और इनकी ऑटोबायोग्राफी माइंड मास्टर है। सबसे युवा हमारे जो ग्रैंड मास्टर है वो डी गुकेश है। पहली महिला ग्रैंड मास्टर एस विजय लक्ष्मी है। वर्ल्ड चेस वर्ल्ड कप 2023 जो अजरबैजान की कैपिटल बाकू में हुआ था, उसको मैग्नस कार्लसन ने जीता था, वो नॉर्वे से हैं और दूसरे स्थान पे आर प्रज्ञानानंद रहे थे। बाकू से एक पॉइंट हम हमेशा याद करते हैं कि 2024 में जो कोप 29 का आयोजन होगा वो यहीं पे होगा। इससे पिछले साल 2023 में जो कोप 28 का आयोजन हुआ था वो यूनाइटेड अरब अमीरात में हुआ था और वर्ल्ड चेस डे 20 जुलाई को होता है। भारत में पहली बार चेस एकेडमी खुलेगी कहाँ पे? उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में। फिडे चेस ओलंपियाड 2024 होगा हंगरी के बुडापेस्ट में। और वर्ल्ड वाइड चेस को रेगुलेट करने वाली बॉडी फिडे है। हेडक्वार्टर लुजैन स्विट्जरलैंड में है। प्रेसिडेंट है आर के डी ड्वोर्कोविच और वाइस प्रेसिडेंट विश्वनाथन आनंद है। एक पॉइंट मैं आपको वैसे हमेशा बताता हूँ, ये रीजनिंग का प्रश्न है वैसे तो, कि जो चेस बोर्ड होता है तो उसमें पूछते हैं कि टोटल नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने हैं या कितने बन सकते हैं इसमें, तो आंसर होगा 204। ये जरूर याद रखना, total possible number of squares की बात कर रहे हैं यहाँ पे, टोटल नंबर ऑफ ब्लॉक्स नहीं पूछ रहा वो, वरना तो आप 64 लिख दोगे। तो total number of total number total possible number of squares ये 204 है। डायरेक्ट आंसर याद रखना, कई बार एग्जाम में रिपीट होता है प्रश्न। अभी अगला प्रश्न देखते हैं। फिर पूछ रहे हैं अभी हाल ही में भूपिंदर सिंह रावत का निधन हो गया, उनका संबंध किस खेल से है? तो आंसर होगा फुटबॉलर थे वो। तो भारतीय टीम के पूर्व मिडफील्डर थे भूपिंदर सिंह रावत, जिनका भी पिचासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया। वे 1960 और 1970 के दशक के तेज तर्रार खिलाड़ी थे और 1969 में मलेशिया के मर्डेका टूर्नामेंट में भारतीय टीम का हिस्सा रहे थे। उनके प्रशंसक चाहने वाले उन्हें स्कूटर के नाम से पुकारते थे क्योंकि वो बड़े तेज फर्राट थे और हाइट में भी छोटे थे। तो गाइज ये था आज का आपका Current Affairs का सेशन। और प्लीज़ वीडियो को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर ज़रूर कर दीजिए। चलो अभी कल के Current Affairs का मैं आपको क्विक रिविजन करा दूं, फिर हम सेशन एंड करते हैं। तो चलो यहाँ पे 2 जुलाई के इंपॉर्टेंट Current Affairs का आपको क्विक रिविजन करवाते हैं। तो पहला प्रश्न पूछा था सीबीडीटी के नए अध्यक्ष कौन बने? रवि अग्रवाल। फिर पूछा 2024 में ग्लोबल इंडिया एआई शिखर सम्मेलन का आयोजन कहां पर होगा? तो आंसर होगा नई दिल्ली में। फिर पूछा राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस यानी कि डॉक्टर्स डे हमने मनाया 1 जुलाई को। फिर पूछा वैश्विक एआई तैयारी सूचकांक में भारत कौन से स्थान पर है? 72 पे है, टॉप पे सिंगापुर है। फिर पूछा अभी एक ही टेस्ट मैच में 10 विकेट लेने वाली दूसरी भारतीय महिला गेंदबाज कौन बन गई? स्नेह राणा। फिर पूछा एसबीआई के नए चेयरमैन बन गए कौन? सीएस शेट्टी, 27वें नंबर के हैं। फिर पूछा अभी मोदी जी ने Mahaneta life and journey of Shri M Venkaiah Naidu ji की बुक को लॉन्च किया, इसे किसने लिखा? संजय किशोर ने। और 2024 में लियोन मास्टर शतरंज टूर्नामेंट को किसने जीता? विश्वनाथन आनंद। और महाराष्ट्र की पहली महिला मुख्य सचिव बन गई कौन? सुजाता सोनिक।
और आखिरी प्रश्न पूछा था, मनोज बाजपेयी द डेफिनेटिव नाम की बुक को किसने लिखा? पीयूष पांडे ने लिखा है। अभी चल, चलो कल का होमवर्क प्रश्न देखते हैं और सेशन एंड करते हैं। तो कल की वीडियो में क्या पूछा था कि भारत की पहली हाइब्रिड पिच का निर्माण ये कहां पे किया जाएगा, तो आंसर होगा धर्मशाला। आप सभी ने प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर दिया। अब ये आज का आपका होमवर्क प्रश्न।